Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आप सभी के साथ evening to night routine share करने जा रही हूँ। अभी इवनिंग का समय है तो मैं अभी बिस्तर साफ़ करके पूरे घर में झाड़ू लगाती हूँ। फ्रेंड्स, अभी जैसे कि हल्की फुल्की ठंड पड़ रही है, सिर्फ सुबह और शाम की ठंड पड़ रही है, बाकी बारह बजे से लेकर छः बजे तक तो गर्मी लगती है। सर्दियों में दिन जल्दी ढल जाता है और गर्मियों में लेट, तो मैं सर्दियों में तीन बजे के लमसम झाड़ू लगा लेती हूँ और गर्मियों में मैं पाँच बजे तक लगाती हूँ झाड़ू। सर्दी का कुछ और ROUTINE होता है और गर्मी का कुछ और। ये मेरे साथ ही नहीं सभी के साथ होता है। तो मैं इवनिंग के कामों में लग गई हूँ। वॉइस रिकॉर्ड करते समय डोर बेल बजी थी, मेरे बच्चे स्कूल से घर आ गए थे। अब दिन बड़ा हो रहा है, शाम के साढ़े पाँच बजे तक धूप रहती है। झाड़ू मैंने लगा लिया और मेरे सिंक में जो लंच के बर्तन थे वो पड़े थे, मैंने उन्हें भी क्लीन किया। फ्रेंड्स, इस समय का जो दिन है बड़ा अजीब लगता है, जैसे कि घड़ी की सुइयाँ रुक गई हैं और दिन बीतता ही नहीं है, बहुत अजीब फीलिंग होती है। शाम के छः बज रहे हैं और मैं अब अपने लड्डू गोपाल को जगा के उन्हें दूध का भोग लगाऊंगी, क्योंकि मैं उन्हें पाँच से छः के बीच में जगाती हूँ। आज थोड़ा लेट हो गया था इसलिए मैं उन्हें छः बजे जगा रही हूँ। और मैं उन्हें गाय के दूध में तुलसी का पत्ता और मिश्री मिला के उन्हें भोग लगाती उन्हें भोग लगाती हूँ और शाम का पूजा करती हूँ, दिया जलाती हूँ गेट के लिए, तुलसी माँ के लिए और शनि देव के लिए। फिर छवि आई, उसने बोला कि मम्मा आप मुझे दिया दीजिए, मैं छत पे रखाती हूँ, आप यहाँ का पूजा कर लीजिए। और वो गई छत पे तुलसी जी को और शनि देव को दिया उसने रखाया। इवनिंग की पूजा हो गई है और मैं अब अपने गेट पे दिया रख दूँगी। फ्रेंड्स, ये देखिए शाम के साढ़े छः होने को हैं और इतना उजाला है अभी। अब मैं किचन में आ गई हूँ और मैं शाम की चाय बना रही हूँ। आज इवनिंग के नाश्ते में ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ चाय और आलू के चिप्स पापड़ हैं, क्योंकि मैं आज डिनर में आटे के मोमो बना रही हूँ। मैं अब एक बड़े बर्तन में पानी लेकर उसे गैस पे रख दूँगी। उसमें मैंने एक चम्मच नमक डाला है और अब मैं जो हमारे सोयाबीन है उन्हें मैं इस पानी में ऐड कर दूँगी, ताकि जब तक हमारा नाश्ता कंप्लीट हो तब तक सोयाबड़ी जो है वो फूल जाए। और फिर इसे मैं एक दरदरा पेस्ट बना लूँगी, बारीक नहीं फ्रेंड्स, जैसे आप मार्केट में मोमो खाते हैं उस टाइप का ही पेस्ट बनाऊँगी सोयाबीन का।
और मैंने ये दूध गर्म कर लिया है और ये दूध मैं रुपेश को और माधुरी को दूध दूँगी पीने के लिए, क्योंकि बच्चों को चाय नहीं देती हूँ और इसलिए मैं बच्चों को शाम को दूध देती हूँ। चाय मैं अपने लिए और अपनी सिस्टर के लिए सिर्फ बना रही हूँ और ये दूध है वो रुपेश के लिए है। और फ्रेंड्स, अब मैं चिप्स तल रही हूँ और मैंने इवनिंग का नाश्ता हल्का ही बनाया है क्योंकि आज डिनर में मोमो बनेगा। रुपेश काफ़ी दिनों से बोल रहा था कि मम्मा मोमो बनाइए। मोमो मेरे बच्चों को बहुत पसंद है, तो मैंने सोचा कि बच्चों की फरमाइश आज पूरी कर देती हूँ। मैं बच्चों को मार्केट के मोमो बहुत कम खिलाती हूँ, कभी-कभी ही खिलाती हूँ, वरना मैं घर पे ही बना देती हूँ, क्योंकि जो मैं घर पे बनाती हूँ वो आटे से बनी होती है और उसमें अजीनोमोटो ऐड नहीं करती हूँ। रुपेश दूध अभी तक नहीं पिया था, बोल रहा था कि दूध गर्म है, फिर वो दूध ले गया और मैं अब नाश्ता लगा देती हूँ। नाश्ता करते वक्त पड़ोस के बच्चे आ गए थे, मैंने उन्हें भी नाश्ता कराया और हमने नाश्ता कर लिया है। फिर मैंने मोमो की तैयारी करना शुरू कर दिया। मैंने उसके लिए लहसुन जो है उसमें काफ़ी सारा जाता है, उसे मैं अच्छे से पील कर लेती हूँ और इन्हें
अदरक हरी मिर्च के साथ दरदरा पेस्ट बना ले रही हूँ। और फ्रेंड्स, मैंने कढ़ाई को गरम करके दो चम्मच ऑयल इसमें ऐड कर दिया था। फिर मैंने जो मैंने पेस्ट बनाया था लहसुन अदरक हरी मिर्च का, उसे ऐड करके उसे सौते सिर्फ करना है फ्रेंड्स, ज़्यादा नहीं भूनना है। और इसमें फिर मैंने सोयाबीन को ऐड कर दिया है और उसे अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी। और मैंने इसमें हल्दी, गरम मसाला और नमक मिलाकर इसे अच्छी तरीके से फिर मैं दो चार मिनट इसे भूनूँगी। मोमो का बैटर कम समय में जल्दी तैयार हो जाता है। घर पर बना मोमो बहुत हेल्दी होता है। लास्ट में मैं स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दूँगी और अच्छी तरीके से इसे मिक्स करूँगी। मोमो का बैटर तैयार है और मैंने आटे को पहले से ही गूँथ के रखा था और अब मैं मोमो बनाने जा रही हूँ। और मैंने इसे छोटी-छोटी पूड़ी की जो लोइयाँ होती हैं उसी आकार में कट कर लूँगी और पूड़ी की आकार में बेल लूँगी। फ्रेंड्स, हम जैसे आलू के पराठे बनाते हैं तो आलू को जैसे हम फील करते हैं उसी तरह से हम मोमो बैटर को इसमें फील कर देंगे। मैं दूसरी आप सभी को दिखा रही हूँ किस तरह मैंने इसे बेला है और ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे किस तरीके से मैं इसे फील कर रही हूँ और एक्स्ट्रा जो ऊपर का आटा है उसे कट कर दे रही हूँ और मेरा जो मोमो है वो बन गया है। सारे मोमो को मैंने इसी तरीके से कंप्लीट कर लिया है। इसे बनाना बहुत आसान है, ये टेस्टी भी बनता है। आप इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा, मुझे कमेंट में बताइएगा कि ये कैसा बना।
और फ्रेंड्स, इस तरह का जो जाली वाला बर्तन होता है उसे ग्रीस कर लीजिएगा ऑयल से, और जाली वाला बर्तन ही लीजिएगा क्योंकि इसमें अच्छी तरीके से ये स्टीम हो जाता है। हमारे पास ये वाली जाली वाली जो है वो बर्तन है, तो मैंने इसमें सारे मोमो को लगा के और एक बर्तन में मैंने पानी को गर्म करने के लिए रख दिया। उसके ऊपर मैंने मोमो का बर्तन रख दिया और उसे थाली से कवर कर दिया। पाँच मिनट में मोमो हमारा तैयार हो गया फ्रेंड्स। और आप ये देखिए, ये कितनी अच्छी तरीके से ये मोमो बना है। और अब मैं इन मोमो को अपने बच्चों को सर्व कर दूंगी। इन्हें बहुत ही टेस्टी लगा, ये बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे क्योंकि इन्हें बहुत अच्छा लगता है मोमो। फ्रेंड्स, मैं ब्लॉग को यहीं समाप्त करती हूँ। Thank you.